Now that is law of crime. सबसे पहला क्वेश्चन है whether the provision of the Indian Penal Code are applicable to extra territorial offence, if so under what circumstances. तो क्वेश्चन यही है कि जो Indian Penal Code है क्या वो ऐसे क्राइम्स पर एप्लीकेबल है जो सिटीजन इंडिया का हो लेकिन वो आ, कुछ बाहर जाके क्राइम कर दे, या फिर कोई फॉरनर्स हैं वो यहाँ आकर कोई क्राइम कर दे। तो Indian Penal Code extra territorial का मतलब यही होता है कि अपनी टेरिटरी में तो सजा देता ही देता है जो क्राइम करते हैं लोग, क्या वो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल पावर्स रखता है, यानी IPC के अंदर क्या ऐसे सेक्शंस हैं या ऐसे प्रोविजंस हैं जिसके थ्रू अगर कोई भी इंडियन रेजिडेंट कोई ऐसा ऑफेंस करता है जो IPC के अंडर एक सजा है तो वो बाहर जाकर अगर वो ऑफेंस करता है तो उसे पनिश किया जा सकता है उस एक्स्ट्रा टेरिटोरियल में जाकर। तो इसके बारे में हमारे पास इसका जवाब है हाँ। तो यहाँ पर आपके पास सेक्शन जो टू था उसमें तो इंट्रा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन के बारे में बता रखा था कि अपनी टेरिटरी में IPC की क्या पावर्स बनती हैं क्राइम ऑफेंस को पनिश करने की। लेकिन Section 3 और जो Section 4 है उसमें किसको लेकर प्रोविजन है, एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन को लेकर, कि अगर कोई भी पर्सन है a citizen of India outside wherever he may be, if guilty of any offense will be punishable under the code. तो अगर कोई भी रेजिडेंट है इंडिया का और उसने वर्ल्ड में कहीं पर भी जाकर कोई क्राइम करा है और वो क्राइम Indian Penal Code के तहत क्राइम माना जाता है, ऑफेंस माना जाता है, तो उस पर जो है जुरिस्डिक्शन पड़ती है इंडियन कोड्स की, इसे ही बोलते हैं एक्स्ट्रा टेरिटोरियल जो कह सकते हो आप पावर्स, ठीक है ना। अगर कोई भी शिप या एयरक्राफ्ट है जो इंडियन रजिस्ट्री में आता है, यानी वो इंडियन रजिस्टर्ड है, चाहे वो इंडिया का है या वो नहीं है, उस पर भी इंडियन जुरिस्डिक्शन अप्लाई होती है, ठीक है ना। उसके बाद जो ये वर्ड है offence, include every act committed outside India, if committed in India would be punishable under the code. तो अगर आउटसाइड इंडिया में करा है तब भी वो सेम तरीके से पनिशेबल है, अगर वो इंडिया के अंदर पनिशेबल है उतने ही तरीके से। एक एग्जाम्पल है जिसमें एक सिटीजन है इंडिया का, वो युगांडा में कोई मर्डर करता है, तो ये नहीं कि वो इंडिया आकर बच जाएगा, इंडिया में भी उसको वही सजा मिलेगी मर्डर को लेकर, IPC के तहत उस पर वही केस चलाया जा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि उस पर ट्रायल नहीं चल सकता इंडियन कोर्ट में, उस पर इंडियन कोर्ट में भी ट्रायल चल सकता है। तो उसने क्राइम कहीं और करा, टेरिटरी कहीं और थी जहां क्राइम करा और उसको पनिशमेंट देने की टेरिटरी, तो हमारी एक्स्ट्रा टेरिटोरियल पावर्स हैं। एक और केस है जिसमें ए एक इंडियन पर्सन होता है जो उकसाता है, इंस्टिगेट करता है बी को, बी एक पाकिस्तानी होता है, बी को उकसाता है कि तू सी का मर्डर कर दे, ठीक है ना, और उसके लिए एक लेटर भेजता है दिल्ली से कराची की तरफ। बी उसकी इस विश को नहीं पूरा करता, तो यहाँ पर ए को इस क्राइम के लिए सजा मिलेगी कि उसने बी को उकसाया कि वो सी का क्या करे, मर्डर करे। तो इस तरीके से अगर कोई भी सिटीजन इंडिया से बाहर टेरिटरी में है और अगर वो क्राइम करता है तो he is liable for the offence under Indian Penal Code.
उसका वेन्यू क्या है, उसका प्लेस क्या है, ये कोई मैटर नहीं करता। तो ये नहीं देखा जाएगा कि किस जगह पे क्राइम करा। और इवन अगर कोई भी इंसान ऐसा है जो क्राइम कर रहा है तो उसकी सिटीजनशिप इंडियन नहीं है और बाद में वो इंडियन सिटीजनशिप ले लेता है, तो वो इस एक्सक्यूज में बच नहीं पाएगा कि उसके पास उस टाइम इंडियन सिटीजनशिप नहीं थी। कुछ एक्सेप्शनल केसेस में, इन केसेस में भी उसको सजा जरूर मिलेगी IPC के अंडर, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें, क्योंकि हमने देखा है कि फॉरेनर्स, अगर हम बात करें क्राइम कमिटेड आउटसाइड इंडिया, तो Section 4 क्या कहता है? Section 4 in effect means to say that where an offence is committed beyond the limit of India, अगर इंडिया से बाहर जाके किया है तो दो बातें हो सकती हैं। एक तो इंडिया में ही उस पर ट्रायल चल सकता है, तो उसे हम बोलेंगे Extra-Territorial जुरिस्डिक्शन, या फिर इंडिया के द्वारा उस इंसान को, उस टेरिटरी को या उस कंट्री को सौंप दिया जाएगा जिस कंट्री में क्राइम हुआ है, इसे बोलते हैं हम लोग एक्स्ट्राडिक्शन का प्रिंसिपल, ठीक है। अब बात आती है कि फॉरेनर्स पर क्या लगता है, तो जब हमने बोल दिया एनी पर्सन, कोई भी पर्सन, तो यहाँ पर फॉरेनर्स भी कवर होते हैं। जैसे ही वो इंडिया के सॉइल में एंटर करेंगे तो वो यहाँ के IPC के अंडर कवर हो जाता है। तो यहाँ पर कोई भी क्राइम करते हैं तो they are also liable under the IPC.